So hello everyone, vedanta को लेकर एक अच्छी न्यूज़ आ रही है, इन्होंने डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। सो, आगे इस वीडियो में मैं आपको vedanta का support level and resistance level भी बताऊंगी, ठीक है। सो पूरे वीडियो वॉच कीजिएगा। चलिए पहले यहाँ पर देखते हैं क्या न्यूज़ आ रही है, क्या डिविडेंड ये प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जो डिविडेंड है ये ट्वेंटी रुपीज़ का डिविडेंड आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ये थर्ड इंटरिम डिविडेंड है, ठीक है। आप लोग इसको कब तक होल्ड रखें कि आप लोगों को ये डिविडेंड मिलेगा जिनके पास ये शेयर है। सो तारीख है यहाँ पर, आगे यहीं पे देख लेते हैं हम। सो सितंबर टेंथ तक यहाँ पर आपको ये होल्ड रखना पड़ेगा क्योंकि ये इसकी रिकॉर्ड डेट है, ठीक है। तब तक आप लोगों को ये शेयर होल्ड रखना पड़ेगा, तभी आप लोग डिविडेंड पाने के लिए एलिजिबल होंगे। या आप लोग अगर सोच रही हैं डिविडेंड पाने के लिए इसमें फ्रेश एंट्री लेने की, सो नाइन्थ ऑफ सितंबर तक आप लोग इस शेयर को बाय कर सकते हैं at your own risk. Okay, ये मैं आपको कोई सजेशन नहीं दे रही हूँ, बस बता रही हूँ अगर आप लोग डिविडेंड पाना चाहते हैं तो। ओके, चलिए आगे देखते हैं यहाँ पर क्या क्या इसके रिटर्न्स रहे हैं प्रीवियस। आगे तब हम बात करेंगे क्या इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है। रिटर्न्स तो यहाँ पर वैसे ज़्यादा खास नज़र नहीं आ रहे हैं आजकल में, वन वीक में, वन मंथ में तो सही रज-, सही है, ठीक ठाक है, nine point four three percent. One year में ninety four, ninety five percent returns हैं, सो ये भी उस हिसाब से सही नज़र आ रहे हैं। बट थ्री इयर्स में कुछ खास रिटर्न्स नहीं थे। फाइव इयर्स में two hundred thirty three percent returns हैं, सो ये ठीक ठाक हैं। ऑल टाइम में nineteen thousand five hundred sixty two percent इसके रिटर्न्स रहे हैं, सो ये भी वैसे सही नज़र आ रहे हैं। चलिए हम यहाँ पे बात करते हैं क्या इसका support level and resistance level निकल कर आ रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे फोर हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ के अराउंड इसकी क्लोजिंग हुई है आज, और जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर निकल कर आ रहा है, मैं बात करूँ यहाँ पर इसके स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के बारे में, सो ये फोर हंड्रेड फिफ्टी वन के अराउंड नज-, नज़र आ रहा है। Four hundred fifty one, fifty two rupees के अराउंड यहाँ पर इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है। और जो इसका रेजिस्टेंस लेवल है ये फोर हंड्रेड एट्टी के अराउंड नज़र आ रहा है। अगर ये यहाँ पर इसके अबाव सस्टेन करता है, एक कैंडल बना देता है, क्लोजिंग कैंडल यहाँ पर अगर ये बना देता है, तब ये अच्छा खासा टारगेट आपको दिखा सकता है। ये फोर हंड्रेड नाइन्टी एंड फाइव हंड्रेड तक का टारगेट आपको दिखा सकता है। सो अपने रिस्क में आप लोग इस शेयर में फ्रेश एंट्री का सोच सकते हैं, या आपके पास ये शेयर है सो होल्ड करने का भी आप लोग सोच सकते हैं, क्योंकि डिविडेंड बहुत अच्छा ये देता है। वैसे बेटर रहेगा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से इस शेयर को होल्ड रखिए। यहाँ पर रिटर्न्स तो अच्छे मिलेंगे ही, साथ में डिविडेंड भी ये बहुत अच्छा देते हैं। सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से इस शेयर को आप लोग होल्ड करने का आगे सोच सकते हैं। Thanks for watching.